Hello everyone, welcome to Adda247 school. मैं राजेंद्र सांखला। बच्चों, इस सेशन में हम कक्षा 11 की पुस्तक Aaroh भाग फर्स्ट के अध्याय संख्या 17, जिसके लेखक का नाम है दुष्यंत कुमार। और दुष्यंत कुमार जी का हमें नाम याद आ गया तो हमें गजल याद आती है और साथ में उनकी एक रचना है साये में धूप, जिससे उनको सर्वाधिक लोक प्रसिद्धि प्राप्त हुई थी। तो हिंदी भाषा में या हिंदी साहित्य में गजल के प्रवर्तक अर्थात प्रारंभकर्ता यानी गजलों को लिखने का कार्य सर्वप्रथम जिसको श्रेय जाता है उनका नाम है दुष्यंत कुमार। तो बच्चों, इस सेशन में हमारी किताब है जो जिसका नाम है Aaroh भाग फर्स्ट, जिसमें गजलें संग्रहित की गई, सात गजलें दी हुई हैं। अब उससे संबंधित जितने अभ्यास प्रश्न उन सभी के बारे में हम चर्चा करेंगे। तो ध्यान से समझना, यदि गजल आपको समझ में आ गई तो फिर तो क्या बात है, अभ्यास प्रश्न सभी समझ में आ जाएंगे। तो देखिए बच्चों, तो इस सेशन में हम लोगों को क्या देखना है, इस सेशन में हम गजल से संबंधित जितने भी अभ्यास प्रश्न हैं उनके बारे में चर्चा करनी है। ठीक है, तो जितने भी गजलें हैं उनसे संबंधित जितने अभ्यास प्रश्न उन सभी के बारे में हम लोग क्या करना है, चर्चा करनी है। तो उम्मीद करता हूँ आप लोग बहुत अच्छा समझ में आएंगे। इससे पहले हमने गजल पढ़ा, तो यदि गजल समझ में अच्छे से आ गया तो हमें अभ्यास प्रश्नों में कोई दिक्कत नहीं आएगी। और इससे पहले वीडियो में हमने दुष्यंत कुमार जी का जीवन परिचय के साथ साथ गजल का सारांश पढ़ा था। वैसे तो कहा यही है, दुष्यंत कुमार जी ने क्या कहा है कि वैसे तो गजल में शीर्षक देने का कोई तुक नहीं है, वैसे शीर्षक दिया भी नहीं जाता है, लेकिन यहाँ जितनी भी गजलें हैं उनको आप क्रम वाइज पढ़ो, क्रम से पढ़ो, कोई जरूरी नहीं है। आप सात गजलें हैं एक दूसरे को यानी कि पहले पढ़ करके सातवीं पढ़ सकते हैं, सातवीं को छठी में, लेकिन फिर भी इन गजलों का एक मन स्थिति के रूप में हमें ऐसे दिखाई देती है कि एक दूसरे से ये क्या है, जुड़ी हुई हैं। यह सब बच्चों हमें कहाँ पढ़ने को मिलता है, हमारी पाठ्य पुस्तक है Aaroh भाग फर्स्ट। तो बच्चों ध्यान रखना, कक्षा 11 है, पुस्तक का नाम Aaroh भाग फर्स्ट है, अध्याय संख्या 17 है और लेखक का नाम क्या है, दुष्यंत कुमार। दुष्यंत कुमार का नाम याद आ गया तो गजल के प्रवर्तक प्रारंभकर्ता हिंदी में कौन माने जाते हैं, दुष्यंत कुमार ही माने जाते हैं। तो बच्चों आपसे पूछ लिया जाए कि हमारे पाठ्य पुस्तक Aaroh भाग फर्स्ट में जो गजलें लिखी उनका प्रवर्तक, उनका लेखक कौन है, तो कौन है बच्चों, दुष्यंत कुमार जी हैं। ठीक है, तो हम लोग गजलों से संबंधित जितने भी अभ्यास प्रश्न हैं उनके बारे में चर्चा हम लोग करने वाले हैं। तो पहला ही प्रश्न आपके सामने उपस्थित हो चुका है, जल्दी से अपने दिमाग में इसका आंसर घुमा दीजिए, क्या होगा। आखिरी शेर में गुलमोहर की चर्चा हुई है, क्या उसका आशय एक खास तरह के फूलदार वृक्ष से है या उसमें कोई सांकेतिक अर्थ निहित है, समझा कर लेके। यानी जो आखिरी जो गजल है उसमें गुलमोहर, गुलमोहर एक पेड़ होता है जो गर्मियों के अंदर लाल लाल कलर के क्या आते हैं, फूल आते हैं, बहुत ही सुगंधित फूल होते हैं। तो क्या ये इनका प्रयोग लेखक ने एक वैसे ही किया है, एक सांकेतिक, यानी सांकेतिक में यदि मूल शब्द की बात करें बच्चों तो क्या है यहाँ पर संकेत मूल शब्द है और एक क्या है प्रत्यय है। यानी कहने का तात्पर्य क्या है कि संकेत के द्वारा यहाँ उन्होंने प्रकट किया है गुलमोहर वृक्ष के बारे में या वैसे ही पर, आ, प्रस्तुत किया है। तो बच्चों ध्यान रखना, उम्मीद करता हूं आप लोगों को दिमाग में तो इसका आंसर घूम गया होगा कि हाँ सर ने भी जब गजलें पढ़ाई थी तब गुलमोहर वृक्ष के बारे में बताया था। तो यहाँ यदि हम सांकेतिक रूप में अर्थ में प्रयोग करें तो बच्चों आजाद भारत से पूर्व, आजाद भारत से पूर्व यानी स्वतंत्रता से पूर्व लोगों ने एक खुशियों के, एक सुख के जो जितने सपने थे वो सब सपने देखे थे। लेकिन आज भ्रष्टाचार के कारण या नेताओं की सत्ता में जो किस प्रकार से भ्रष्टाचार फैल रहा है, किस प्रकार से लोग अपने लिए जी रहे हैं, इन जनता की तरफ ध्यान नहीं दे रहे हैं, तो यहाँ पर कहने का तात्पर्य क्या है लेखक का कि जिस प्रकार से एक गुलमोहर का फूल गर्मियों में लाल लाल सुगंध सुगंध फूलों की महक जिस प्रकार से बरसाता बिखेरता है, उसी प्रकार हम लोगों को भी हमारे आज़ाद भारत में भारतवासियों की देखरेख के लिए, विकास के लिए कार्य करना चाहिए, यही कवि कह रहा है। तो उत्तर देख लीजिए इसका। आखिरी शेर में गुलमोहर की चर्चा हुई है। यह एक फूलदार वृक्ष होता है जिसमें गर्मियों में लाल रंग के फूल आते हैं, लेकिन यहाँ शायर ने इसका सांकेतिक अर्थ लिया है। गुलमोहर यहाँ आजाद भारत और भारतवासियों की ओर संकेत करता है, यानी कि आजाद भारत और भारतवासियों की, यानी किस प्रकार से आजादी से पूर्व लोगों ने अपने सुखों के सपने संजोए थे, उन सबों के बारे में उन्होंने संकेत किया है। कवि कहना चाहता है कि सभी देशवासियों को अपने देश के विकास की ओर कार्य करना चाहिए। कवि भी देश के हित के लिए जीना चाहता है। वैसे इस वृक्ष को सौंदर्य और शांति का प्रतीक माना जाता है। देखो, जहां पर सौंदर्य और शांति का प्रतीक की बात आ जाती है तो इसका मतलब आजाद भारत के लिए हम बात कर रहे हैं, यानी उन भारतवासियों की बात कर रहे हैं जो बटे हुए अलग-अलग हिस्सों में है, लेकिन फिर भी अनेकता में एकता, एक जो एक, एक विशेषता है हमारे संविधान की, उसी प्रकार से गुलमोहर का जो वृक्ष होता है जिस प्रकार से अपने फूलों के द्वारा खुशबू बिखेरता है, उसी प्रकार हमारे देशवासी हैं जो अलग-अलग हिस्सों में बटे हुए हैं फिर भी वो एक हैं। उसी प्रकार लेखक कहता है कि मेरा और भी मेरा मन भी यही कहता है कि मैं देश के विकास के लिए कार्य करूं और चाहे मैं अपने विकास के कार्य करते हुए शहीद ही क्यों न हो जाऊं। इसलिए कवि ने यहाँ एक आज़ाद भारत और भारतवासियों का एक विकास की ओर एक सांकेतिक अर्थ में इसका प्रयोग किया है। किसका? गुलमोहर के वृक्ष का, जो कब गर्मियों के दिनों में लाल लाल रंग के फूल, सुगंधित फूल हमारे सामने उपस्थित करवाता है, यानी उनके लगते हैं।
कवि के अनुसार यदि एक शब्द में बताया जाए तो गुलमोहर वृक्ष, गुलमोहर का वृक्ष मनुष्य को आजादी का अनुभव करवाता है। यानी कि एक शब्द की बात करें, यदि गुलमोहर का वृक्ष का प्रयोग यदि एक शब्द में आंसर दें तो किसके लिए आया? आजादी के लिए आया है। ठीक है, किस प्रकार से मनुष्य आज आजाद हो चुका है, कि उसे भी एक स्वच्छंद जीने का, स्वतंत्र जीने का क्या है, एक हक है। सेकंड पर्सन आपके सामने उपस्थित हो चुका है। पहले शेर में चिराग शब्द, चिराग शब्द एक बार बहुवचन में आया है और दूसरी बार एक वचन में, यानी जो चिरागा, याद है आपको दो शब्द आए थे, एक तो आया था चिरागा और दूसरा आया था चिराग। ठीक है, ये दो शब्दों का प्रयोग है। तो, तो पहली पंक्ति में बहुवचन के रूप में यह शब्द आया था, दूसरी पंक्ति में एक वचन के रूप में। अर्थ एवं काव्य सौंदर्य की दृष्टि से इसका महत्व बताना है आप लोगों को। क्या बताना है? महत्व। तो बताइए जल्दी से, आपके पहले शेर में चिरागा और चिराग दो शब्द आए, वो किस लिए आए, उनका अर्थ और काव्य सौंदर्य दृष्टि इसका महत्व बताना है आप लोगों को। आपको याद है लेखक ने कहा था कि आज की राजनीति में ऐसे भ्रष्टाचार, ऐसे नेता लोग हो चुके हैं कि जब वोट पड़ते हैं, चुनाव होता है, तो वो बड़े-बड़े वादे करते हैं और कहते हैं कि हम आपको कुछ मूलभूत सुविधाएं उपलब्ध कराएंगे, आपके शहर में, आपके गांव में उजाला प्रकाश फैलाएंगे, बिखेरेंगे। और वो प्रकाश का उजाला और महक क्या है, वो कुछ मूलभूत सुविधाएं हैं, केवल कुछ भी नहीं है। लेकिन लेखक क्या कहता है कि जब ये सब चीजें शहर में उपलब्ध नहीं है तो हमारे गांव में कहां से उपलब्ध होंगी। यानी कि जब आपके पास वादे करने के लिए जब शब्द होते हैं लेकिन आप उस उन वादों पर खरे बिल्कुल भी नहीं उतरते हैं। तो यहाँ चिरागा जो शब्द आया था वह बहुवचन के रूप में आया था, किसके लिए? रोशनी अर्थात प्रकाश के लिए। यानी हम कह सकते हैं बहुत सारे दीपकों की रोशनी, एक दीपक नहीं बहुत सारे दीपकों की। और जो एक वचन में जो चिराग शब्द आया था उसका हम एक दीपक के रूप में यानी रोशनी के रूप में प्रयोग करेंगे, लेकिन एक दीपक की जितनी रोशनी होती है उतना, यानी कि एक तो बहुत सारी मूलभूत सुविधाएं और कुछ एक मूलभूत सुविधा, उसकी हम लोग बात करते हैं। देखो पहली, पहला शेर क्या था? कहां तो तय था चिरागा हर एक घर के लिए, कहां चिराग मैसर नहीं शहर के लिए। मैसर का अर्थ क्या होता है? उपलब्ध। महसर का अर्थ क्या होता है? उपलब्ध। ठीक है, कहां तो तय था चिरागा हर एक घर के लिए, कहां चिराग महसर नहीं शहर के लिए। यानी कि लेखक यहाँ जो शायर है दुष्यंत कुमार जी यहाँ क्या कहना चाह रहे हैं, वो कह रहे हैं कि जब चुनाव के समय जो बड़े-बड़े नेता लोग होते हैं वो अनेक तरह के वादे करते हैं, कहते हैं कि हम प्रत्येक घर को, हर एक यानी प्रत्येक घर को, हर घर को चिरागा उपलब्ध कराएंगे, कुछ मूलभूत सुविधाएं उपलब्ध कराएंगे, आपके गांव में रोशनी बिखेरेंगे, प्रकाश का उजाला कर देंगे, यानी प्रकाश फैला देंगे।
कहाँ चिराग मैसर नहीं शहर के लिए। अब कवि कह रहा है, शायर कह रहा है कि यह जो चिराग है, यह जो रोशनी है, प्रकाश है, यह जब शहर में ही उपलब्ध नहीं है, ये सुविधाएं, कुछ मूलभूत सुविधाओं की जो बातें कर रहे हो आप, ये जब शहर में ही उपलब्ध नहीं है तो हमारे गांव के लिए कहाँ से आ जाएंगी, कहाँ मिलेगा ये सब। तो इसके लिए कवि ने कहा है कि ये सब ढकोसले हैं, ये सब राजनीति है, ये लोग केवल अपने भले के लिए कोई भी वादा कर सकते हैं, लेकिन इनको जनता की कोई भी फिक्र बिल्कुल भी नहीं है। यानी कि आज़ाद भारत के लिए, आज़ाद भारत के लिए जो लोगों ने सपने देखे थे उनका इनको बिल्कुल भी आम जनता का फिक्र नहीं है। बस अपना पेट भरा तो या मान लो दुनिया का पेट भर गया। इनका कहने का तात्पर्य यहाँ यही है और यही दुख है अपने शायर को। पहली पंक्ति में चिरागा बहुवचन शब्द है, यह आम जनता में आज़ादी का प्रकाश बिखेरने की बात करता है, यानी कि आज़ादी का प्रकाश यानी कि उजाला, या दूसरे अर्थ में हम कह भी सकते हैं कि इसका प्रयोग कुछ मूलभूत सुविधाओं से है, यानी कि उजाला कैसा होगा भी, कुछ मूलभूत सुविधाएं हमें मिल जाएंगी, प्राप्त हो जाएंगी तो फिर क्या होगा, यानी कि एक अच्छे से जीवन यापन हम लोग कर सकते हैं, लेकिन ऐसा नहीं है। दूसरी पंक्ति में चिराग शब्द का प्रयोग एक वचन में हुआ है। यह कुछ मूलभूत सुविधाएं, सुविधाओं और अर्थात सीमित साधन या एक दीपक की रोशनी से। कहने का तात्पर्य क्या है, कुछ मूलभूत सुविधाएं और कुछ एक सुविधा, यानी कि एक दीपक की रोशनी, एक बहुत सारे दीपकों की रोशनी। तो यहां जो चिराग आया है वह एक दीपक की रोशनी संबंधित, यानी एक सुविधा के लिए कहा गया है। शायर को दुख इस बात का है कि आजादी से पहले लोगों ने सुख समृद्धि के सपने देखे थे, परंतु सत्ता में उपस्थित भ्रष्टाचारी नेताओं के कारण पूरा देश गरीबी और शोषण का शिकार हो रहा है। यहाँ चिरागा और चिराग इसी के क्या है, प्रतीक है। कहने का तात्पर्य क्या है, गरीबी और शोषण, यानी कि जो देश है, जो पूरा देश है, आज़ादी से पूर्व जो सपने देखे थे वो सपने अब पूरे नहीं हो रहे। पहले भी हमारा देश, हमारे देश के जो किसान वर्ग था, जो शोषित वर्ग था, वो पहले भी गरीब था और पहले भी शोषण का शिकार हो रहा था और आज भी ऐसा ही है। तो लेखक को अर्थात शायर को यही सबसे बड़ा दुख है। इसीलिए यहाँ चिरागा और चिराग शब्द का एक संकेत रूप में, प्रतीक के रूप में प्रयोग किया है। तो पहला चिरागा बहुवचन के लिए आया है, बहुत सारी मूलभूत सुविधाओं के लिए। पहला, दूसरा जो चिराग आया है वो एक वचन के लिए आया है। नेक्स्ट है, गजल के तीसरे शेर को गौर से पढ़ें, यहां दुष्यंत का इशारा किस तरह के लोगों की ओर है। जो तीसरा शेर है गजल का, तीसरा शेर क्या है, यानी कि एक गरीब व्यक्ति विवश है जिसको अपना पेट ढकने के लिए भी, एक तन ढकने के लिए भी कपड़े नहीं होते हैं, वह अपने टांगों से ही, अपने पांवों से ही अपने पेट को ढक लेते हैं। कहने का तात्पर्य क्या है, कहने का तात्पर्य यहाँ है, ये है बच्चों कि ऐसे कुछ लोग हैं जो अपनी एक मानसिकता बनाए बैठे हैं कि हमें तो किस्मत के अनुसार यह गरीबी प्राप्त हो रही है, लेकिन लेखक यह कह रहा है इंसान गरीब पैदा होता है लेकिन मरता गरीब नहीं है।
अरे आपके पास तन रखने के लिए शरीर कपड़े नहीं है, लेकिन मेहनत करो। मेहनत तो नहीं है ना गुलाम किसी की, मेहनत तो आप परिश्रम तो कर ही सकते हैं। तो कहा भी जाता है कि कर्म करो, कर्म की फल की इच्छा मत करो, यानी मेहनत करते रहो, करते रहो, करते रहो, एक फल एक दिन फल अवश्य मिलेगा। तो लेखक का यानी शायर का कहने का तात्पर्य क्या है, यानी यही है क्या कि लोगों के पास अपना शरीर ढकने के लिए कपड़े नहीं है, लेकिन फिर भी वह अपने टांगों से अपने पेट को ढक लेते हैं। यानी कि वह इस प्रकार से संतुष्ट हो जाता है कि क्या करूं मैं, किस्मत है, किस्मत ने मुझे गरीब पैदा किया है और अब मैं गरीब ही, अब मैं लोग मैं क्या करूंगा, मरूंगा। लेकिन लेखक यहां कह रहा है कि आपको बदकिस्मती नहीं है ये कि आप गरीब पैदा हुए हैं, लेकिन आपको गरीब मरना बिल्कुल भी नहीं है। तो क्या है तीसरा गजल, न हो कमीज तो पांव से पेट ढक लेंगे, ये लोग कितने मुनासिब हैं इस सफर के लिए। कहने का तात्पर्य क्या है शेर का, न हो कमीज तो पांवों से पेट ढक लेंगे, यानी कि शरीर ढकने के लिए कमीज नहीं है, लेकिन फिर भी वो इतने मजबूर हैं, इतने विवश हैं कि अपने टांगों से ही अपने पेट को ढक लेंगे। ये लोग कितने मुनासिब हैं इस सफर के लिए, यानी कि ये लोग इतने सरल सीधे साधे हैं कि अपनी किस्मत को ही दोष देते हैं कि ठीक है मुझे गरीब में जन्म लिया है, यानी कि किस्मत का यानी भगवान का यही मंजूर है कि मैं गरीब हूं तो गरीब ही रहूंगा, मेहनत बिल्कुल भी नहीं करूंगा। लेकिन शायर यह कहता है ये क्या है, गलत बात है। गजल के इस शेर में दुष्यंत का इशारा उन भाग्यहीन गरीब लोगों की ओर है जो प्रत्येक स्थिति से समझौता कर लेते हैं, यानी कि उन भाग्यहीन यानी कि जिनका भाग्य मर चुका है, जिनमें जो लोग भाग्य के अनुसार भाग्य उनका साथ नहीं दे रहा। कहते हैं ना हम लोग एक अपने शेर सुना होगा, हम किस्मत को रोले हैं, किस्मत हमको रोले हैं, दोनों को एक ही काम मिला, यानी हम दोनों को एक ही काम मिला है। क्या क्या तो हम किस्मत को रोते हैं या किस्मत हमारी हमें देख करके रोती है? किस्मत तो क्या सोचती है कि मुझे ऐसा इंसान मिला है जो हमेशा दुखी रहता है, रोता ही रहता है, और हम लोग इसलिए रोते हैं कि हमारी किस्मत ही खराब है और हम लोग किस्मत को दोष देते रहते हैं कि हम गरीब पैदा हुए और गरीब ही मर जाएंगे। तो कवि ने, शायर ने यही कहा है क्या इस शेर में कि भाग्यहीन गरीब लोगों की ओर जो प्रत्येक स्थिति से समझौता कर लेते हैं, प्रत्येक स्थिति कल्पना सपनों को अपने कल्पना सपनों में ही पूरा कर लेते हैं। जिन भगवान को हमने देखा नहीं है उस भगवान को भरोसा करके ही हम सपने को पूरा कर लेते हैं। जो विधि का विधान मानकर अपनी गरीबी को चुपचाप सहन कर लेते हैं, सीमित इच्छाएं रखने वाले और समय के अनुसार स्वयं को उसमें ढाल लेने वाले लोग इसमें आते हैं। कहने का तात्पर्य क्या है कि सीमित इच्छाएं, बिल्कुल ऐसी कम इच्छाएं हैं जिनको वो एक समझौते के रूप में समाप्त कर लेते हैं, एक सपने के रूप में समाप्त कर लेते हैं। रात को जो सपना देखा उसमें किसी कोई अपनी इच्छा थी, उसको इच्छा को अपने सपने में पूरा कर लिया मान लो।
यानी कि चलो ठीक है, आपने पूरा कर लिया, लेकिन क्या आप मेहनत से पूरा नहीं कर सकते आप उसे? तो शायर को इसी बात का दुख है कि आपके पास कमी ढकने के लिए, तन ढकने के लिए कमीज नहीं है, लेकिन फिर भी आप लोग ऐसा करते हो तो ये गलत है। आपको बिल्कुल भी अपने सीमित इच्छाओं को या अपनी इच्छाओं को कम नहीं करना है, हमें उसे सपने में पूरा नहीं करना है, हमें मेहनत करके उसको आगे पूरा करना है, ऐसे नहीं होना। समय के अनुसार स्वयं को ढाल लेने वाले लोग इसमें आते हैं। कहने का तात्पर्य क्या है, ऐसे लोगों के लिए, ऐसे भाग्यहीन गरीब लोगों के लिए जो सीमित इच्छाएं रखते हुए भी अपनी इच्छाओं को पूरा कर लेते हैं समय के अनुसार। नेक्स्ट है, आज से स्पष्ट करना है, तेरा निजाम है सील दे जुबान शायर की, ये एहतियात जरूरी है इस बहर के लिए। बहर क्या होता है? छंद होता है। बहर क्या होता है? छंद। और एहतियात होता है सावधानी। क्या होता है बच्चों? सावधानी। तेरा निजाम है सील से सील दे जुबान शायर की, एहतियात जरूरी इस बहर के लिए। कहने का तात्पर्य क्या है कि एक जो शायर होता है, एक जो शासक होता है, यानी कि शायर अपनी कलम से, अपनी लेखनी से अच्छे अच्छे के जो विचार हैं, जो भ्रष्टाचार फैला रहे हैं, उनको उखेड़ लेता है। अब जब वह लोगों के सामने उसको प्रस्तुत करता है तो एक जो शासक, एक तानाशाह होता है, वह उसकी लेखनी पर प्रतिबद्धता लगा देता है, रोक लगा देता है। लेकिन यदि वो चाहे तो कौन? शायर अपनी लेखनी से उनको बाहर ला सकता है, लेकिन उसे भी तो डर लगता है कहीं उसे कोई मार ना दे। कहते हैं ना कि एक, एक परिवार होता है, परिवार में खुद का मरने का डर नहीं लगता, लेकिन बच्चों को मरने का डर लगता है। तो वही बात यहाँ है, एक शासक की और एक शायर की। शायर तो चाहे जिस शासक का कच्चा चिट्ठा खोल सकता है, लेकिन शासक में भी उतनी ताकत होती है कि उसकी लेखनी पर प्रतिबद्ध प्रतिबद्धता लगा देता है। तो शायर यहाँ कह रहा है कि इस छंद के लिए, इस लेखनी के लिए मुझे भी कुछ सावधानियां बरतनी है और एक शायर को बरतना भी चाहिए, क्योंकि एक शासक जब ठान लेता है किसी कार्य करने की तो वह करके रहता है। उसी प्रकार एक जब एक शायर ठान लेता है, क्योंकि कहा जाता है कि एक कवि जो होता है वह अपनी कविता से लोगों को नया जीवन, नवजीवन प्रदान करता है, उनमें जीजीविषा जगाता है, अर्थात उसमें जीने की आशा जगाता है। तभी तो निराला जी ने, याद है आपको, कि बादल को गरजने के लिए कहता है, बरजने के लिए नहीं, बरसने के लिए बिल्कुल नहीं कहता, वो गरजने के लिए, क्योंकि जब गरजेगा बादल तो लोग अपनी अपलक रूप से उसे देखेंगे, उसमें नया जीवन आ जाएगा, संचार हो जाएगा कि हाँ बारिश होने वाली है और इस प्रकार से अब फसलें लहलाएंगी, अब मैं वापस मेहनत करूंगा। तो कवि यही कह रहा है, शायर यही कह रहा है, मेहनत करो, कर्म करो, फल की इच्छा मत करो। तो यहाँ तो शायर और शासक की बात है। वैसे पूरी गजलों में मैंने कहा ना, वैसे तो शीर्षक देने का कोई इरादा नहीं है, ना ही गजल में शीर्षक दिया जाता है, क्योंकि यहाँ नाम गजल ही है, एक गजल नहीं है, सात गजल है। और कहा भी कहा इनको कर्म से पढ़ो, जरूरी नहीं है, एक दूसरे की मन स्थिति एक दूसरे से टकराती है। ठीक है, तो क्या बताया गया इसमें देख लीजिए। अब कवि कहते हैं, यानी कि कई यानी शायर, कहते हैं कि शायर एवं शासक में बहुत ताकत होती है, यानी शायर में भी ताकत होती है और शासक में भी बहुत ताकत होती है। शायर जो अपनी लेखनी के माध्यम से ऐसे गलत सत्ता से जुड़े लोग लोगों का विरोध करते हैं, जब शायरी विरोध पर उतर जाती है तब सत्ता के लोग इनकी आवाज़ बंद करने के लिए इनकी लेखनी पर प्रतिबद्धता लगा देते हैं, रोक लगा देते हैं और अपने चेहरे को लोगों के सामने आने से रोक देते हैं। और शासक जब यह ठान ले कि मुझे यह कार्य अर्थात कोई भी कार्य करना हो तो वह जरूर करता है, लेकिन कवि स्वतंत्र भारत के सत्ता से जुड़े लोगों को ही देश की सुख समृद्धि का जिम्मेदार मानता। बात सही है, क्योंकि उन्हें केवल अपनी सूझता, अपने परिवार के बारे में सूझता है, अपने दोस्तों के बारे में सूझता, लेकिन जो आम जनता है उसके बारे में उसे बिल्कुल भी दिमाग नहीं लगाता है। ना ही उसने, ना तो पहले स्वतंत्रता से पहले लगा है, आज़ादी से पहले लगा, ना ही आज हो रहा है। इसीलिए हमारे देश में इतनी गरीबी फैल रही है। तो शायर को यही दुख है कि मेरे देश में जो गरीबी है, जो बेरोजगारी है, जो शोषित वर्ग है, उसका जिम्मेदार कोई नहीं है, केवल तुम लोग हो, राजनीति से जुड़े हुए, सत्ता से जुड़े हुए। यदि सत्ता चाहे तो प्रत्येक व्यक्ति को दो व्यक्ति की दो जून की रोटी तो प्राप्त करवा सकता है, लेकिन ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। तो बच्चों ये थे दुष्यंत कुमार जी द्वारा जो गजल लिखी गई है उनके द्वारा, उनसे संबंधित अभ्यास प्रश्न। तो उम्मीद करता हूँ आप लोगों को बहुत अच्छा समझ में आया होगा। इस सेशन में बनने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you so much.